नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं। Jharkhand में 15 नवंबर से पहले शुरू होगी शिक्षकों की नियुक्ति प्रक्रिया। राज्य में पचास हज़ार सीटों पर शिक्षकों की बहाली होगी। इसकी तैयारी लगभग पूरी कर ली गई है। 15 नवंबर से पहले करीब पच्चीस हज़ार पदों पर शिक्षकों की बहाली प्रक्रिया शुरू होगी। इसके बाद टेट परीक्षा आयोजित होगी, बाद में पुनः बहाली होगी। उक्त बातें शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने कही। बता दें, सर्किट हाउस में समीक्षा बैठक करने पहुंचे पत्रकारों से बातचीत में कहा है, Jharkhand में 80 मॉडल स्कूल बनकर तैयार हो चुके हैं। लोहरदगा से इन स्कूलों के उद्घाटन का सिलसिला शुरू हो चुका है। दिसंबर महीने तक बच्चों को 80 मॉडल स्कूलों की सौगात मिलेगी। 380 मॉडल स्कूल तैयार किया जाएगा। उन्होंने कहा, शिक्षा के क्षेत्र में जो अब तक नहीं हुआ वह अब होगा। सरकारी स्कूल निजी स्कूलों की बराबरी करेंगे। शिक्षा मंत्री ने साफ कर दिया है कि धनबाद या बोकारो में Jharkhand एकेडमिक काउंसिल का क्षेत्रीय कार्यालय खोलने की कोई योजना नहीं है। उन्होंने बताया कि अब सारी प्रक्रिया ऑनलाइन हो गई है, ऐसे में क्षेत्रीय कार्यालय खोलने की जरूरत नहीं है। Jharkhand स्थापना दिवस समारोह में पाँच हजार करोड़ की योजनाओं का होगा उद्घाटन और शिलान्यास। Jharkhand राज्य स्थापना दिवस के अवसर पर पंद्रह नवंबर को मोराबादी मैदान में होने वाले कार्यक्रम की मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने समीक्षा की। साथ ही राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के आगमन को लेकर की गई तैयारियों की जानकारी ली। मुख्यमंत्री ने कहा है कि मुख्य समारोह तीन तीन घंटे का होगा, जो दोपहर तीन बजे से शाम छः बजे तक चलेगा। इस अवसर पर लगभग पाँच हजार करोड़ रुपए से ज़्यादा की योजनाओं का उद्घाटन व शिलान्यास होगा। वहीं एक हज़ार से अधिक नवचयनित युवाओं को नियुक्ति पत्र भी सौंपा जाएगा। मुख्यमंत्री ने वरीय अधिकारियों के साथ उच्च स्तरीय बैठक में समारोह के मिनट टू मिनट कार्यक्रम की जानकारी ली और अहम निर्देश भी दिए। बोकारो में विवाद सुलझाने पहुंची महिला दरोगा पर हमला। Jharkhand में इन दिनों ऐसा लग रहा है जैसा पुलिस प्रशासन और कानून का भय अपराधियों में बिल्कुल समाप्त हो गया है। आम लोगों की बात छोड़े, जनता के रक्षक भी अब अपराधियों के शिकार बन रहे हैं। बता दें, बोकारो जिले में एक ही परिवार के पांच आरोपियों ने मिलकर महिला थानेदार की बाल खींचकर बेरहमी से पिटाई की। इस हमले में महिला थानेदार का दाहिना हाथ भी टूट गया है। घटना के बाद मौके पर पहुंची अतिरिक्त पुलिस की टीम ने सभी आरोपियों की हिरासत में ले लिया। महिला थानेदार की बेरहमी से पिटाई के आरोप में तीन महिला और दो लोगों को हिरासत में लिया गया। आरोपी एक ही परिवार के सदस्य हैं। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के Jharkhand दौरे को लेकर तैयारी जोरों पर। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के आगामी Jharkhand दौरे को लेकर Ranchi पुलिस हाई अलर्ट पर है। Jharkhand के मुख्य सचिव, डीजीपी से लेकर Ranchi के एसएसपी तक हर दिन राष्ट्रपति के आगामी दौरे को लेकर अपनी प्लानिंग को अंतिम रूप दे रहे हैं। राष्ट्रपति के दौरे को लेकर बैठकों का दौर भी लगातार जारी है। Jharkhand राज्य स्थापना दिवस पर अपने दो दिवसीय दौरे पर राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू Ranchi आ रही हैं। बता दें, राष्ट्रपति का Jharkhand दौरा होना है। राष्ट्रपति के दौरे को लेकर सुरक्षा व्यवस्था अभी से ही चौकस की जा रही है। Ranchi पुलिस अपनी तैयारियों को अंतिम रूप देने में लगी हुई है। राजधानी Ranchi में जहां जहां राष्ट्रपति का कार्यक्रम होना है, वहां की सुरक्षा अभी से ही पुख्ता कर दिया गया है।
खूंटी पुलिस के दो पदाधिकारियों का आकस्मिक निधन। खूंटी जिला पुलिस के दो पदाधिकारियों के आकस्मिक निधन से खूंटी पुलिस मर्माहत है। एएसआई देवानंद प्रसाद का देहांत हार्ट अटैक के कारण धनबाद में उनका देहांत हो गया। वो छुट्टी समाप्ति के बाद ट्रेन से खूंटी लौट रहे थे, जबकि सब इंस्पेक्टर रूपा सुंडी की मौत Ranchi के मेडिकल अस्पताल में इलाज के दौरान हो गई। जानकारी के अनुसार देवानंद प्रसाद खूंटी थाना में पदस्थापित थे, लेकिन उनके फेफड़े में इन्फेक्शन की शिकायत पर वेलोर अस्पताल में उनका इलाज चल रहा था। बिगड़ती तबीयत के कारण छुट्टी लेकर देवानंद वेलोर गए हुए थे और उनका इलाज के बाद अपने घर बिहार के मुंगेर लौट गए थे। छुट्टी खत्म होते ही वो अपने दामाद के साथ मुंगेर से खूंटी लौट रहे थे, लेकिन रास्ते में अचानक हृदय गति रुकने से धनबाद में उनकी मौत हो गई। Jharkhand के इंजीनियरिंग कॉलेजों में एडमिशन के लिए अठारह सीटें खाली। राज्य के 16 इंजीनियरिंग कॉलेजों में दो चरण की काउंसलिंग के बाद भी कुल अड़तालीस सौ अंठानवे में से अठारह सीटें रिक्त रह गई है। राज्य के सरकारी, निजी और पीपीपी मोड में चल रहे इंजीनियरिंग कॉलेज में सैंतीस पॉइंट पाँच प्रतिशत सीटें रिक्त हैं। जेईई मेंस में सफल हुए राज्य के तिहत्तर सौ तिरपन विद्यार्थियों के लिए Jharkhand संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद ने काउंसलिंग प्रक्रिया शुरू की थी। पहले चरण की काउंसलिंग प्रक्रिया में अट्ठाईस सौ एक विद्यार्थियों को राज्य मेधा सूची में जगह मिली। इन विद्यार्थियों ने 15 अक्टूबर तक नामांकन पूरा किया। इसके बाद दूसरे चरण की काउंसलिंग प्रक्रिया शुरू की गई। सीसीएल ने मनाया अड़तालीसवां स्थापना दिवस। सीसीएल के अड़तालीसवें स्थापना दिवस समारोह के मौके पर दरभंगा हाउस परिसर में आयोजित कार्यक्रम में पिपरवार को उत्पादन व अम्रपाली चंद्रगुप्त को डिस्पैच का अवार्ड प्रदान किया गया। इस मौके पर सीसीएल के सीएमडी ने कहा है कि 2026 तक कोल इंडिया को 1000 मिलियन टन का उत्पादन करना है। इसमें सीसीएल का योगदान 135 मिलियन टन का होगा। इसके लिए कंपनी को 18 फीसदी विकास दर के साथ काम करना होगा। यह चुनौती है। इसके लिए ज़मीन और पर्यावरण क्लियरेंस की जरूरत होगी। इसके साथ साथ ज़मीन संबंधित परेशानियों को भी दूर करना होगा। नई खदान शुरू करना होगा। इस पर कंपनी काम कर रही है। मौके पर उल्लेखनीय काम करने वाले कर्मी और परियोजनाओं को पुरस्कृत किया गया है। Jharkhand में पाँच साल बाद मिडिल स्कूल बने हाई स्कूल। राज्य में पहली बार एक साथ तीन सौ अस्सी मिडिल स्कूलों को हाई स्कूल में अपग्रेड किया गया। शनिवार को शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने उक्त स्कूलों को अपग्रेड करने के प्रस्ताव को स्वीकृति दे दी। संभवतः विभाग अगले सप्ताह इस संबंध में अधिसूचना जारी करेगा। अपग्रेड किए गए हाई स्कूलों में अगले शैक्षणिक सत्र से पढ़ाई शुरू हो जाएगी। बता दें, राज्य में वर्ष 2009-10 में मिडिल स्कूलों को हाई स्कूल में अपग्रेड करने की प्रक्रिया शुरू हुई थी। वहीं वर्ष 2016-17 के बाद ये प्रक्रिया बंद थी। अब पाँच वर्ष बाद स्कूलों को फिर से अपग्रेड किया गया है। जिन मिडिल स्कूलों को हाई स्कूल में अपग्रेड किया गया है, उनमें उत्कृष्ट विद्यालय के लिए चयनित स्कूल, प्रखंड स्तर के स्कूल और आदर्श विद्यालय के तहत चयनित सौ या उससे अधिक नामांकन वाले स्कूल शामिल हैं।
देवघर में नौ माह में सैंतीस से अधिक महिलाएं गुमशुदा। देवघर में महिलाओं, किशोरियों व युवतियों की गुमशुदगी के मामले में लगातार बढ़ते जा रहे हैं। इनमें सबसे अधिक चिंताजनक स्थिति किशोरियों नाबालिग की है। नौ माह के दौरान जिले भर में सैंतीस से अधिक महिलाओं और किशोरियों के लापता होने की शिकायतें जिला के विभिन्न थानों में दर्ज कराई जा चुकी है। केवल कुंडा थाना क्षेत्र में ही तीन महीने में दो महिलाओं व आठ किशोरियां लापता हो चुकी है। हर महीने औसतन चार से अधिक शिकायतें जिले भर के विभिन्न थानों में पहुंच रही है। हालांकि कुछ किशोरियों को बरामद कर पुलिस ने एक के तहत बयान जरूर दर्ज कराया, लेकिन अधिकतर मामलों में पुलिस कोई खास सफलता हासिल नहीं हो सकी। एमजीएम जमशेदपुर बनेगा विश्व स्तरीय 500 बेड का शिलान्यास। सरकार आपके द्वारा कार्यक्रम के तहत 7 नवंबर को शहर के लोगों को लगभग 1000 करोड़ से ज़्यादा के विकास कार्यों की सौगात मिलेगी। शनिवार को सर्किट हाउस में आयोजित प्रेस वार्ता में स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने इसकी जानकारी पत्रकारों को दी। उन्होंने बताया कि जमशेदपुर एमजीएम अस्पताल पूरे कोल्हान में गरीबों का एकमात्र सहारा है। इस अस्पताल को ठीक करने के लिए पदाधिकारियों के साथ मुख्यमंत्री भी लगातार प्रयास कर रहे हैं। यह मेरा ड्रीम प्रोजेक्ट है, इसे किसी भी हाल में ठीक करना है। एमजीएम में अभी काफ़ी सुधार हुआ है। 500 बेड के अत्याधुनिक व विश्व स्तरीय एमजीएम अस्पताल का शिलान्यास 7 नवंबर को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन करेंगे। अस्पताल के पुराने भवन को तोड़कर नए भवन के निर्माण के लिए तीन सौ छियानवे करोड़ उनहत्तर लाख अंठावन हज़ार नौ सौ की प्रशासनिक स्वीकृति मंत्रिपरिषद ने दी है। पलामू में भ्रष्टाचार के खिलाफ ग्रामीण बैंक कर्मचारियों ने निकाली रैली। केंद्रीय सतर्कता आयोग भारत सरकार के निर्देशानुसार 31 अक्टूबर से 6 नवंबर 2022 तक भ्रष्टाचार उन्मूलन के लिए सतर्कता सप्ताह मनाया जा रहा है। इसी के तहत Jharkhand राज्य ग्रामीण बैंक के द्वारा पलामू के मेदिनीनगर में रविवार को रैली निकाली गई और मानव श्रृंखला बनाया गया। बैंक के क्षेत्रीय कार्यालय चर्च रोड से रैली निकाली गई। यह रैली शहर के प्रमुख रास्तों से गुजरते हुए छामुहान पर मानव श्रृंखला का निर्माण किया गया। कार्यक्रम का नेतृत्व Jharkhand राज्य ग्रामीण बैंक के अध्यक्ष पीयूष भट्ट ने किया, जबकि संचालन महाप्रबंधक जगन्नाथ गुप्ता और धन्यवाद ज्ञापन पलामू क्षेत्र के क्षेत्रीय प्रबंधक शंकर कुमार चौधरी ने किया। 45 दिनों से हड़ताल पर हैं Jharkhand के राजस्व कर्मचारी। विभिन्न मांगों के समर्थन में Jharkhand के राजस्व कर्मचारी पिछले 45 दिनों से हड़ताल पर चल रहे हैं। हालांकि कुछ अंचलों में कुछ राजस्व कर्मी हड़ताल से अलग होकर काम पर वापस भी लौट आए हैं। डेढ़ माह से कर्मचारियों की हड़ताल की वजह से अंचलों में कामकाज लगभग ठप हो गया है। खासकर जाति आवासीय आय प्रमाण पत्र नहीं बन पा रहा। इस वजह युवा सबसे ज़्यादा प्रभावित हैं। प्रमाण पत्रों के अभाव में किसी का संस्थान में दाखिला रुका हुआ है तो किसी का नियोजन, साथ ही दाखिल खारिज वगैरह भी नहीं हो पा रहे हैं। बता दें, जमीन का लगान रसीद भी नहीं कट पा रहा है। इस वजह से पीएम किसान सम्मान निधि योजना की राशि भी नहीं मिल पा रही है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.